मुंबई में एंसिपी अजीद पवार गुट के नेता और महराश सरकार के पूर मंत्री बाबा सिद्धकी की गोली मार कर हत्या कर दी गई है ये बड़ी कबर है शरीवार यानि की देद रात मुंबई के बैंडरा इस्ट में इन पर गोलीयों की बहुचार की गई तीन राउंड गोलिया मारी गई हैं बाबा सिद्धकी को इस मामले में कारवाई करते हुए पुलिस में दो लोगों को गृफतार भी कर लिया है जबकि एक आरोपी फरार है इस गोली बारी के बाद महराश शेमों के मंत्री एकनाश इंद ने कहा है कि सभी आरोपियों के खिल की हैं दो गोली उनकी सीने पर जा लगी है और जिससे उनकी ऑन स्पोर्ट डेथ हो गई लेकिन उनको अस्पताल ले जाने की कोशिश की गई जहां पर डॉक्टर्स ने उनने मृत खोशित किया इसमें आपको जानकारी देते हैं दो आरोपी जो पकड़े गाई है एक हर्या कांट की और सद्दिन ओवेसी ने मुंबई में महराष्ट में सुरक्षा विवस्था को लेकर सवाल खड़े की हैं लेकिन जो तस्वीरे आप देख रहे हैं यह वही आरोपी हैं जिनोंने हत्या के मकसद से ही गोलियों की बहुचार की थी क्योंकि बहुत ही नस्दीक से बा बाबा सिद्द्दी की मौत हो गई है पूरे मुंबई में इस समय हल्चल मच रखिये एक्स मिनिश्टर बाबा सिद्दी की इन पर जान लेवा हमला हुआ था दुर्बागे से उनके बर्ति हुई है ऐसी खबर है और यह बहुत ही दुर्बागे पूर्ने गटना है दुकत गटना है और इसमें दो आरोपी अरेश्ट है एसा पुलिस कमिशनर भनसाल कर जीने मुझे कहा है और एक आरोपी फरार है यह दोनों एक हर्याना और उत्रपदेश का है तिसरा आरोपी की जो फरार है उसको पकड़ने के लिए पुरी पुलिस की टीम क्रेम ब्रेंच कांण कर रही है और उसको जल्दी पकड़ा जाएग और यह तीनों के उपर कड़ी कारवाई हो जाएगी इनसे भी के बरिश्च नेता बाबा सिद्धी की इनको लिलावती हॉस्पिटल में लाया गया था फाइरिंग होने के बाद तुरंद उनको यहां पर लाया गया और अभी हम देख रहें के लिलावती हॉस्पिटल में लेकिन यहां पर कई सारे लोग आये हैं अंदर अगर इस्पिताल में अगर हम देखें तो देवेंदर फड़नवी जो गुरुह मंत्री है वह आये हुए है उन्हीं के साथ आशी शेला जो बांडरा के सांसदे वह भी यहां पर आये हुए है लगवग इस पूरी घतना के ब बाद यहां पर कहीं कि कहीं तो जो गवर्मेंट है वो शुरक्षा देने में नाकमयाब रही उनको धंकिया भी कुछ दिनों पहले आई थी लेकिन उस बारे में भी पूरी सीरियसली उस पर आक्शन नहीं लिया गया और इसी बीच में अगर हम देखें तो आज जब यह फा कारण लगभग आने वाले इलेक्शन में भी उसके बहुत बड़ा इंपक्ट हमें आने वाले समय में दिखाई दे सकता है विरजन इस अविनाश के साथ सुस्मित रहो जाने बाड़ी न्यूज अचीन तो बाबा सिद्द्द्द्द की हत्या कांड से जुड़ा बड़ा अपडेट अप तक पहुंच आ देते हैं। बाबा सिद्दकी की लोकेशन की जानकारी दे रहा था और देखिए ये चार शूटर आप कह सकते हैं जिनमें अभी दो पुलिस के हत्ते चड़े हैं और दो इस समय पुलिस के हत्ते नहीं चड़े हैं जिनको पकड़ने के लगातार कोशिश की जा रही है जो जानकारी पहले उसके मताबिक तीन चूटर थे लेकिन अब ये बड़ा अपडेट आप तक पहुंचा रहे हैं चार शूटर क्योंकि इन तीनों को अपडेट करने वाला भी एक शक्स वहाँ पर मौजूद था जिसकी गिरफतारी के लिए भी अब लगातार दबिश दी जारी है बाबा सिद् के बाद से मुंबई पुलिस की पांच टीम और क्राइम ब्रांच की टीम इस पूरे मामले की जार्च कर रही है बाबा सिद्की जो की कभी कॉंग्रिस के कदावर नेतर हुआ करते थे अभी कुछ समय पहले इन्होंने एंसीपी जॉइन की है अब ऐसे में देखिए इनकी सवाल खड़े कर रही है यहाँ पर विरोधियों के निशाने पर महराश की सरकार आ रखी है सुरक्षा वेबस्ता को लेकर यह आपके सामने इस समय चार तस्वीरे हम दिखा रहे हैं बाबा सिद्धी को जिस जगह पर गोली लगी है वो जगह आप देख सकते हैं तीन से चा कर देख सकते हैं औरुने के लिला का भीया है